दोस्तों, हिंदी सिनेमा के मशहूर संगीतकार व गायक रविन्द्र जैन साहब ने म्यूजिक इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक कई यादगार गीत दिए हैं। और जन्म से ही नेत्रहीन रविन्द्र जैन साहब का जन्म 28 फरवरी 1944 को उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ ज़िले में हुआ था। और रविन्द्र जैन साहब अपने सात भाई बहनों में तीसरे नंबर के थे। और रविन्द्र जैन साहब ने अपनी पढ़ाई अलीगढ़ विश्वविद्यालय के ब्लाइंड स्कूल से पूरी की। महज चार साल की उम्र में ही उन्होंने संगीत की तालीम लेनी शुरू कर दी थी और इसके बाद उन्होंने कोलकाता में कई दिनों तक शिक्षक के रूप में काम किया। और इसी दौरान उनकी मुलाकात मशहूर फिल्मकार राधेश्याम झुनझुनवाला से हुई और झुनझुनवाला ने रविन्द्र जैन साहब को मुंबई जाने की सलाह दी और इसके बाद साल उन्नीस सौ उनहत्तर में रविन्द्र जैन साहब मुंबई पहुंच गए। और दो साल बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में रविन्द्र जैन साहब के संगीत निर्देशन में झुनझुनवाला की पहली फिल्म के लिए पाँच गाने रिकॉर्ड किए गए, जिसे मोहम्मद रफ़ी, लता मंगेशकर और आशा भोसले जी ने अपनी बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में अपनी आवाज़ दी। हालांकि ये फिल्म रिलीज़ नहीं हो पाई। और साल उन्नीस सौ बहत्तर में फिल्म कांच और हीरा रिलीज हुई, जिसे रविन्द्र जैन साहब के संगीतों से सजाया गया था। और इसी फिल्म के साथ संगीतकार के रूप में रविन्द्र जैन साहब की फिल्मी करियर की शुरुआत हो गई। हालांकि ये फिल्म असफल साबित हुई, लेकिन रविन्द्र जैन साहब ने हार नहीं मानी और इस फिल्म के अगले ही साल राजश्री प्रोडक्शन से उन्हें सुनहरा मौका मिला और फिल्म सौदागर से उन्होंने अपनी योग्यता को साबित कर दिया। और इसके बाद रविन्द्र जैन साहब ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और फिल्म चोर मचाए शोर, चितचोर तपस्या, दुल्हन वही जो पिया मन भाई, अखियों के झरोखों से, राम तेरी गंगा मैली, हिना, इंसाफ का तराजू, प्रतिशोध जैसी कई फिल्मों में ज़बरदस्त संगीत दिया। रविन्द्र जैन साहब के सबसे मशहूर गानों की बात करें तो गीत गाता चल, ओ साथी गुनगुनाता चल, घुंघरू की तरह ही बजता ही रहा हूँ, जब दीप जले आना, ले जाएंगे हम दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और न जाने इतने सारे सुपरहिट गीत हैं जो कि एक एक करके बताना बहुत ही मुश्किल है। उन्होंने न केवल फिल्मों में अपना परचम लहराया बल्कि टीवी पर आने वाले मशहूर पौराणिक सीरियल रामायण को भी संगीत दिया था, जिसे आज भी याद किया जाता है। और दोस्तों, इस टीवी सीरियल में उन्होंने अपनी आवाज़ भी दी, जिसे आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। और रविन्द्र जैन साहब कभी भी अपनी आंखों का इलाज नहीं कराना चाहते थे। हालांकि उनकी इच्छा थी कि अगर आंखों की रोशनी वापस आ जाए तो वो सबसे पहले अपनी पसंदीदा गायक येसुदास को देखना चाहेंगे। हालांकि उनकी इच्छा थी कि अगर आँखों हालांकि उनकी इच्छा थी कि अगर आंखों की रोशनी वापस आ जाए तो वो सबसे पहले अपने पसंदीदा गायक येसुदास को देखना चाहेंगे। और आखिरी समय तक रविन्द्र जैन साहब के पास काम नहीं रही और 9 अक्टूबर 2015 को किडनी की बीमारी के चलते उनका निधन हो गया। भले ही आज बॉलीवुड के मशहूर गायक व संगीतकार रविन्द्र जैन साहब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड को जो योगदान दिए हैं उन्हें हम चाहकर भी नहीं भूल पाएंगे। तो हम लोगों की तरफ से रविन्द्र जैन साहब को भावपूर्ण श्रद्धांजलि और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो दोस्तों, और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।